हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मस्त पढ़ाई में। आइए हम लोग देखते हैं क्वेश्चन। निम्नलिखित में से किसको संविधान द्वारा मौलिक अधिकारों को लागू करने की शक्ति दी गई है? आपके ऑप्शन है भारत के सभी न्यायालयों को, संसद को, राष्ट्रपति को, सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालयों को। तो सर्वोच्च न्यायालय को अनुच्छेद 32 तथा अनुच्छेद 226 के जरिए उच्च न्यायालय को यह शक्ति प्राप्त है कि संसद द्वारा किसी भी ऐसे कानून जो कि मौलिक अधिकारों का हनन कर रहे हों, उनको निलंबित करने की शक्ति इन अधिकार अनुच्छेदों के जरिए सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालय को प्राप्त है। तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा डी। अगला आपका अगला क्वेश्चन है, मौलिक अधिकार क्या है? मौलिक अधिकार आपके ऑप्शन है वाद योग्य, अवाद योग्य, लचीले और कठोर। ठीक है, तो हम लोग जानते हैं कि अनुच्छेद 32 और अनुच्छेद 226 के तहत ये वाद योग्य हैं। तो इस तरह से आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पे। भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद के अंतर्गत नागरिकों को मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं? आपके ऑप्शन है अनुच्छेद 111 से 115, अनुच्छेद 12 से 35, अनुच्छेद 222 से 235, इसमें से कोई नहीं। तो अनुच्छेद दो बारह से अनुच्छेद 12 से 35 तक मौलिक अधिकारों को प्रदान किया गया है। आगे दिए गया है क्वेश्चन, भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से विधायन सत्ता पर पूर्ण नियंत्रण लगाता है। आपके ऑप्शन हैं अनुच्छेद 14, अनुच्छेद 15, अनुच्छेद 16 और अनुच्छेद 17। तो अनुच्छेद 14 में कहा गया है समता और समानता का अधिकार, जो कि विधायन सत्ता पर पूर्ण नियंत्रण लगाता है। तो आपका ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन है, समानता का अधिकार संविधान के निम्नलिखित में से निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किसके अंतर्गत आता है? समानता और समान समता और समानता का अधिकार अभी हमने पढ़ा, अनुच्छेद 14 से 18 के बीच ये दिए गए हैं। अनुच्छेद 14 से 18 तक समता और समानता का अधिकार दिया गया है। तो इस प्रकार से आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ए, 14 से 18। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस प्रावधान द्वारा अस्पृश्यता का उन्मूलन किया गया है? आपके ऑप्शन है अनुच्छेद 14, अनुच्छेद 21, अनुच्छेद 17, अनुच्छेद 19। तो अनुच्छेद 14 में समता एवं समानता का अधिकार, अनुच्छेद 21 में प्राण रक्षा का अधिकार, अनुच्छेद 17 में दिया गया है अस्पृश्यता का अंत किया गया है, जबकि 19 में स्वतंत्रता का अधिकार के बारे में चर्चा की गई है। तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा सी। इस तरह से हम लोगों अगला क्वेश्चन दिया गया है, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है? अनुच्छेद 19 में छह प्रकार की स्वतंत्रता दी गई है। अनुच्छेद 19 का ए बोल कहता है बोलने की स्वतंत्रता, जबकि बी में शांतिपूर्वक सभा करने की स्वतंत्रता, और सी में संघ बनाने की स्वतंत्रता, डी में देश के किसी भी क्षेत्र में अबाध रूप से आवागमन की स्वतंत्रता, और ई जबकि पांचवा नंबर है आपका कहीं भी निवास करने की स्वतंत्रता, जम्मू कश्मीर को आप छोड़ करके, और छठी है कोई भी व्यापार करने की स्वतंत्रता दी गई है। संपत्ति के अधिकार को यहाँ से हटा दिया गया है। तो आगे देखेंगे संविधान के अनुच्छेद 25 के अनुसार धर्म स्वतंत्र का अधिकार किसके अधीन नहीं है? ठीक है, संविधान के अनुच्छेद 25 में लोक व्यवस्था सदाचार और स्वास्थ्य के अधीन रहते हुए सभी व्यक्तियों को अंतःकरण से अपने धर्म को मानने तथा उसके प्रचार करने की स्वतंत्रता दी गई है, जबकि मानववाद इसमें सम्मिलित नहीं किया गया है। तो इस प्रकार से हम आपका ऑप्शन सही हो जाएगा डी। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा, कौन से अधिकार भारतीय संविधान के अनुच्छेद 32 के अंतर्गत प्रवर्तित, परिवर्तित किए जा सकते हैं? तो अनुच्छेद 32 में सर्वोच्च न्यायालय में मौलिक अधिकारों को परिवर्तित किया जा सकता है और इससे पांच प्रकार की रिटें जारी की जाती हैं। अनुच्छेद 32 के तहत सर्वोच्च न्यायालय जारी करता है, वो है बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध लेख, उत्प्रेषण, अधिकार परीक्षा। ये पांच प्रकार की रिट सर्वोच्च न्यायालय मौलिक अधिकार के संरक्षण में जारी करता है। तो आप लोग देखेंगे कि 32 को बाबा भीमराव अंबेडकर ने संवैधानिक उपचारों का अधिकार भी कहा है। तो अगला क्वेश्चन है, किस संशोधन द्वारा संपत्ति के अधिकार को समाप्त किया गया है? चौवालीसवें संविधान संशोधन में संपत्ति के अधिकार को समाप्त करके, जो कि 1978 में चौवालीसवें संविधान संशोधन किया गया, इसको हटा करके 300 का में संवैधानिक अधिकार बना करके जोड़ दिया गया। तो इस प्रकार से हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा बी नंबर, संपत्ति के अधिकार को संवैधानिक अधिकार बना दिया गया। हम लोग आगे चलते हैं। दिया गया है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, निम्नलिखित में से कौन सा मानव अधिकार भारतीय संविधान के अंतर्गत मौलिक अधिकार भी है? तो सूचना का अधिकार, सूचना का अधिकार मौलिक अधिकार नहीं है। काम का अधिकार, काम का अधिकार मौलिक अधिकार नहीं है। जबकि शिक्षा का अधिकार छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा 6 से 14 वर्ष के बच्चों को शिक्षा प्रदान करने का अधिकार प्राप्त हुआ है, अनुच्छेद इक्कीस एक में जोड़ा गया। तो ये हमारा मौलिक अधिकार एक मानव अधिकार भी है। इस प्रकार से हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा सी, शिक्षा का, शिक्षा का अधिकार। आगे चलते हैं, संविधान का कौन सा अनुच्छेद लिख लिख गया है, गलत टाइपिंग हो गई है, दोष सिद्ध के संबंध में अभियुक्त को दोहरे दंड एवं स्व अभिशंसन से संरक्षण प्रदान करता है। तो अनुच्छेद आपका 20 जो है कहता है कि अगर किसी व्यक्ति को कोई भी सजा मिलती है तो वो केवल एक बार ही मिलेगी, और वो भी जो उस समय की संविधान में वर्णित हो। ठीक है, आप कोई भी अपराध कीजिए, संविधान उस समय के संविधान में जो भी सजा होगी उस अपराध के लिए उस दोष सिद्ध व्यक्ति को वही सजा दी जाएगी, और वो न्यायालय में अपने खुद के विरुद्ध गवाही देने के लिए बाध्य नहीं है। ठीक है, तो इस तरह से ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, अनुच्छेद 20। आगे चलते हैं, संपत्ति का अधिकार एक है। तो हम लोगों ने बताया, हम लोगों ने अभी पढ़ा कि मौलिक अधिकार, संपत्ति का अधिकार मौलिक अधिकार पहले था, जब मूल संविधान में संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार कहा गया था, लेकिन इसको चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा हटा करके 300 का में वैधानिक अधिकार बना करके जोड़ दिया गया। तो इस प्रकार से ये संवैधानिक या वैधानिक अधिकार ही रह गया है। तो ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा।
देखिए इसमें आपको कंफ्यूज करने के लिए कानूनी अधिकार, नैसर्गिक अधिकार और मौलिक अधिकार। मौलिक अधिकार मतलब लीगल राइट। जब आप इंग्लिश में देखेंगे तो लीगल राइट और कॉन्स्टिट्यूशनल राइट, तो आपका कानूनी अधिकार और वैधानिक अधिकार में जिसमें आपके सामने लिखा होगा कि कॉन्स्टिट्यूशनल राइट, तो वही आपका सही हो जाएगा। मतलब एक संवैधानिक या वैधानिक अधिकार ही संपत्ति के अधिकार को माना गया है। आगे चलते हैं, किस वाद ने संसद को मौलिक अधिकारों में संशोधन का अधिकार दिया है? तो तो केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य में ये निर्णय लिया गया कि के संशोधन विधि मान्यता प्रदान की गई, मतलब मौलिक अधिकारों को संशोधन किया जा सकता है। ये मान्यता केशवानंद भारती बनाम केरल वाद में दी गई। तो इस तरह से आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ठीक है, ये आपके वाद हैं जो कि एक जनहित रूप से दायर किए जाते हैं। तो उसमें केशवानंद हो गया, रामनारायण बनाम इंदिरा गांधी, गोलकनाथवाद, सज्जन कुमारवाद, ये सब आपके संविधान में जिसे कोई भी कानून पास होता है तो उसमें जनहित के रूप में, लोगों के हित के रूप में दायर किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, बंदी बनाए गए व्यक्ति के मौलिक अधिकारों की रक्षा किस अनुच्छेद से प्रदत्त है? जो कोई व्यक्ति बंदी बना लिया जाता है तो उसको किस प्रकार से, किस अनुच्छेद में उसको संरक्षा प्रदान की जाती है? तो आपका अनुच्छेद हो जाएगा 22। अनुच्छेद 22 में ये कहा गया है कि किसी कुछ दशाओं में गिरफ्तारी के निरोध में संरक्षण प्रदान करता है। मतलब आपको हिरासत में लेने के कारण बताना होगा और 24 घंटे के अंदर आपको न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करना होगा और उसे अपने पसंद के वकील से सलाह लेने का अधिकार होगा। तो इस तरह धन्यवाद। चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले किसी वीडियो में एक अच्छे क्वेश्चन के साथ। धन्यवाद।